Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं पावर ऑफ ट्रेडिंग स्टॉक। तो दोस्तों, आज का मार्केट बहुत ही एक इंटरेस्टिंग मार्केट रहा। आशा करते हैं आप लोग जो है अच्छा खासा पैसा कमाए होंगे। तो चलिए अब देखते हैं कल मार्केट कहाँ मोमेंटम कर सकता है और मार्केट में क्या Nifty और Bank Nifty का क्या पोजीशन रह सकता है। तो आप जैसा कि देख रहे हैं, जो Nifty अभी भी अपने ट्रेंड लाइन पे इंटैक्ट है। Nifty में अभी भी ज़्यादा वीकनेस नहीं है। आज भी Nifty ऊपर खुला था बट वहाँ से स्लाइड हुआ और फिर एक साइडवेज साइडवेज में चला गया और मार्केट में ज़्यादा मोमेंटम नहीं रहा। बट अगर आप Bank Nifty को देखेंगे तो Bank Nifty अपने पिछले स्विंग लो को भी तोड़ चुका है। अगर आप देखेंगे तो पिछला स्विंग लो कहीं यहाँ था Bank Nifty का, जो ब्रेक कर दिया और थर्टी फाइव थाउजेंड के लेवल पे ये कंटिन्यू सपोर्ट ले रहा है। अब कल एक अच्छा देखने को मिलेगा जो अगर ये कुछ आज के क्लोजिंग प्राइस के आसपास अगर खुलता है तो फिर इसके लिए मॉर्निंग आवर में स्लाइड होना थोड़ा ज़्यादा इजी हो जाएगा। और अगर ये ऊपर खुलता है तो फिर एक इंटरेस्टिंग मार्केट रहेगा, क्योंकि Nifty स्ट्रांग है और Bank Nifty वीक है। तो अभी मैं Bank Nifty में कॉशियसली ट्रेड नहीं करूंगा जब तक कि एक बार क्लियर नहीं होता है, डायरेक्शन क्लियर नहीं होता है, इसका ट्रेंड अभी क्लियर नहीं है Bank Nifty का। तो एक बार ट्रेंड क्लियर होने देते हैं, फिर हम लोग देखेंगे जो Bank Nifty में कैसे ट्रेड कर सकते हैं। Nifty में अभी भी अप ट्रेंड में ही है तो अभी भी उसमें बाइंग पोजीशन ही मैं देखूंगा। अगर एंट्री मिलता है तो मैं लूँगा, अगर नहीं मिलता है तो मैं वेट करूँगा। तो चलिए अब देख लेते हैं स्टॉक कौन सा रहेगा। सबसे पहला स्टॉक है यूपीएल। यूपीएल आज एक बहुत अच्छा एंट्री दिया था, इस पॉइंट पे कहीं इसने एंट्री दिया। मैं टेलीग्राम ग्रुप में अपडेट नहीं कर पाया इसको, बट ये का, काफ़ी अच्छा एंट्री दिया था। यहाँ से तीन चार कैंडल के ब्रेकआउट पे ये एंट्री था तो अच्छा एंट्री था। उसके बाद इसने मूव भी ऑलमोस्ट 15 पॉइंट कर दिया और फिर ये एक नीचे आया। अगर कल फिर ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ऊपर निकलता है तो फिर हम लोग यहाँ पे कल इसको एंट्री करने के लिए देख सकते हैं। दूसरा स्टॉक है एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस। ये भी एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम कर चुका है और अगर आप देखेंगे तो कल अगर ये ऊपर जाने की कोशिश करता है तो कल फिर हम लोग इसमें भी एंट्री लेने का देखेंगे। अगर ये एंट्री देता है तो फिर हम लोग इसमें भी एंट्री देखेंगे। कल इसमें एक अच्छा पैटर्न भी बनता है। अगर आप इसको कुछ इस तरह से देखेंगे तो डब्लू पैटर्न बनने का भी ये एक है, तो ये एक अच्छा कन्फ्लुएंस हो जाता है। जो मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे अगर डब्लू पैटर्न बन रहा है तो इसको बहुत सारे लोग ट्रेड करने के लिए देखेंगे, तो हम लोग इसको एक ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं कल। तीसरा स्टॉक है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल। ये भी एक काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देने के बाद मोमेंटम अच्छा किया और आज ये फिर मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे है। तो कल अगर ये मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होता है तो फिर हम लोग इसमें कुछ अगर इस लेवल पे क्लोज होता है, एक कैंडल क्लोज होता है तो फिर हम लोग इसमें एंट्री लेने के लिए देख सकते हैं। अगर आप इसका वन डे चार्ट देखेंगे तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन पे है।
ये अगर आप इसको हल्का सा जूम करके देखेंगे तो ये इसने यहाँ से लिया, ये प्रीवियस स्विंग था इसका वन डे चार्ट पे और ये फिर वहीं पे सपोर्ट ले रहा, कुछ इसी लेवल पे सपोर्ट ले रहा है। तो कल अगर ये यहाँ से ऊपर जा, जाने का कोशिश करेगा तो फिर यहाँ पे एक अच्छा ट्रेड मिलेगा और हम लोगों के लिए सुटेबल भी रहेगा, तो फिर हम लोग कल इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। तीसरा चार्ट है ग्रासिम। ग्रासिम को इससे पहले भी हम लोगों ने ट्रेड किया था, कुछ 1456 के लेवल पे हम लोगों ने ट्रेड किया था, वहाँ से ये ऑलमोस्ट 70 पॉइंट दे चुका है और फिर ये एक बार मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे है। तो कल अगर ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट से ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। अब जो प्योर intraday के लिए कल प्योर intraday के लिए है, जो सबसे पहला है intraday के लिए वो टाटा स्टील है। स्टील सेक्टर में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है और टाटा स्टील थोड़ा बियरिश लग रहा है मुझे। और इसमें अगर आप देखेंगे तो एक फ्लैग इनवर्स फ्लैग पैटर्न भी बन रहा है। तो अगर ये कल ब्रेक करता है तो मूविंग एवरेज के नीचे ट्रेड करेगा तो हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। पाँच मिनट के चार्ट में एक अच्छा एंट्री मिलेगा और हम लोगों को ये पहला टारगेट 1100 के आसपास का रहेगा और उसके 1100 के नीचे स्लाइड होता है तो फिर पाँच से छः पॉइंट का टारगेट और रहेगा। दूसरा एक स्टॉक है हिंडाल्को। हिंडाल्को आज भी वन ऑफ द लूजर में था और कल के कल के सेशन में भी ये मुझे लग रहा है जो अगर ये निगेटिव साइन के साथ ओपन होता है तो फिर हम लोग इसको ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। और तीसरा है विप्रो। विप्रो एक काची काफ़ी अच्छा मोमेंटम में है अपसाइड की और कल कल अगर ये मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज देता है पाँच मिनट के चार्ट में तो हम लोग इसको भी ट्रेड करने के लिए देख सकते हैं। ये विप्रो, हिंडाल्को और Tata steel pure intraday call है तो हम लोग इसको कल के लिए ही ट्रेड करने के लिए देखेंगे। तो आप लोग चाहे तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा ले, जिससे आप लोगों को डेली एनालिसिस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।